ICC women's T twenty world cup में Pakistan ने Ireland को 70 रन से शिकस्त देकर इवेंट में पहली कामयाबी हासिल कर ली। इवेंट में अपने दूसरे मैच में कौमी विमेंस टीम ने Ireland को जीत के लिए एक सौ छियासठ रन का हदफ दिया था। ताहम हदफ के ताकुब में Ireland की टीम पचानवे रन पर ही ढेर हो गई। Pakistan की नशरा सिंधु ने चार खिलाड़ियों को पवेलियन की राह दिखाई, जबकि सादिया इकबाल और निदा डार ने दो दो विकेटें हासिल की। केप टाउन में खेले गए वर्ल्ड कप के मैच में Pakistan टीम ने पांच विकेट पर एक सौ पैंसठ रन स्कोर किए थे। मुनीबा ने अड़सठ गेंदों पर चौदह चौकों की मदद से एक सौ दो रन बनाए, जबकि निदा डार तैंतीस रन के साथ नुमाया रही। Ireland की जानिब से आर्लीन केली ने दो विकेटें हासिल की। Pakistan की फतह से इसके सेमीफाइनल में पहुंचने के इम्कान बहाल हो गए हैं। इसे टूर्नामेंट के इब्तदाई मैच में भारत के खिलाफ शिकस्त से दो चार होना पड़ा था। इतवार को Pakistan का मुकाबला वेस्ट इंडीज से होगा। इस वक्त ग्रुप में इंग्लैंड और इंडिया की टीमें दो दो मैचों में फतह के बाद सबसे ऊपर हैं। मैच के बाद पाकिस्तानी कप्तान बिस्मा मारूफ ने कहा कि इन्हें मुनीबा की बल्लेबाजी पर फख्र है। उन्होंने खुद को हौसला दिया और साबित किया कि वो ऐसा कर सकती हैं। उम्मीद है वो ऐसे ही खेलती रहेंगी। बिस्मा का कहना था कि इस मैच में टीम ने बेहतर कारकर्दगी दिखाई है। मैच की बेहतरीन खिलाड़ी करार दी जाने वाली मुनीबा ने बताया कि जब मुझे आगाज अच्छा मिला और निदा बाजी के साथ शराकत कायम हुई तो वो मुझे कहती रही कि बड़ा स्कोर बनाओ। फिर तेरहवें ओवर में मुझे पता चल गया था कि मैं सेंचुरी बना सकती हूँ और उन्होंने मुझे काफी सपोर्ट किया। इनका कहना है कि मैं फील्ड के साथ खेल रही थी और ये समझने की कोशिश कर रही थी कि मैं कहाँ बाउंड्री हासिल कर सकती हूँ और निदा डार ने ऐसे में मेरी बहुत मदद की।